अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to a new vlog. उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ, इंस्टाग्राम फैमिली को तो पता ही है, जो लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं उनको पता लग चुका है कि डेथ थ्रेट यानी कि जान से मार देने की धमकी जो है वो तकरीबन वही थी और वो मिली है, वो आई है यूट्यूब के ऊपर और उसने कमेंट करके डिलीट कर दिया था और मैंने उसका स्क्रीनशॉट ले लिया। याद रखिएगा, कभी भी कोई कमेंट आप करेंगे किसी भी चैनल के ऊपर, मेरा हो या किसी का भी हो, यूट्यूबर को नोटिफिकेशन चला जाता है, ईमेल चली जाती है और उसको कमेंट नज़र आ जाता है कि क्या कमेंट हुआ है। ठीक है, आप चाहे उसको डिलीट कर दें, एक सेकंड के बाद डिलीट कर दें, लेकिन वो कमेंट यूट्यूबर के पास रहेगा सारी ज़िंदगी। ठीक है, तो यूट्यूब की गाइडलाइंस को फॉलो किया करें। अगर आप गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रहे तो यूट्यूब आपका कमेंट स्पैम में भी डाल सकती है। और अगर आपने बहुत बुरा कोई कमेंट किया है, किसी के ख़िलाफ़ किसी को धमकी दे दी है, तो इट इज़ अ क्राइम. ये एक बहुत बड़ा क्राइम है। इस पे जो साइबर सिक्योरिटी वाले हैं पाकिस्तान में, उनका कानून बड़ा सख्त है, वो अरेस्ट कर लेते हैं। तो मैं अभी जा रहा हूँ पुलिस स्टेशन। बच्चों को धमकी दी गई है मेरे, और मैं उसको कंसिडर धमकी ही करूँगा। अब वो पता नहीं वो बच्चा है जिसने धमकी दी है, बड़ा है, I don't know. लोग फेक पिक्चर्स भी लगा लेते हैं। उसका यूट्यूब चैनल भी है, मैं वो भी दिखाऊंगा आप लोगों को। गंदा इंसान है, पहले भी कमेंट करता रहा है, मैं उसको इग्नोर करता रहा हूँ। करता यही है, कमेंट करता है और डिलीट कर देता है। अभी उसने डिलीट किया लास्ट टाइम, मैंने उसको पकड़ लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया। अभी डायरेक्ट पुलिस के पास जा रहा हूँ, उसका चैनल भी दिखाऊंगा, उसके स्क्रीनशॉट्स भी दिखाऊंगा। Let's see police क्या करती है। सो गाइस फाइनली मैं पुलिस स्टेशन पहुँच गया हूँ। तो अभी अंदर चलते हैं पुलिस स्टेशन के और देखते हैं कि एस एच ओ साहब क्या कहते हैं। तो फाइनली मैं घर पहुँच गया हूँ और एस एच ओ साहब ने काफ़ी कोऑपरेट किया, बहुत अच्छे इंसान हैं। और एफ आई ए को रिपोर्ट कर दिया है, पुलिस को रिपोर्ट कर दिया। अब ये है आ, सारी डिटेल मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। एस एच ओ साहब कह रहे थे कि मैं ख़ुद पर्सनली इसमें इंटरेस्ट लूँगा, तो बाकी डिटेल्स मैं आपको बताता हूँ अभी थोड़ी देर में इंशाल्लाह। कहाँ जा रहे हो आप?
मैं इधर ही हूँ।
mustafa कह रहे हैं कि आप लोग उधर जा रहे हो स्टोर पे,
नहीं, मैं तो आ भी गया स्टोर से जाके ले आया।
चीज़ ले आए हो, तो मुझसे फिफ्टी रुपीज़ मांग रहा है।
उसको नहीं देना, नहीं देना।
क्यों? वो कहता है wasay भाई आपसे जब फिफ्टी रुपीज़ मांगते हैं तो वो जाते नहीं स्टोर से कुछ लेने, वो अपने पास सेव कर लेते हैं और जब जब लेने जाना होता है तो उस टाइम लेके आते हैं।
तो उस टाइम ही लेने जाता हूँ।
अब मांगोगे मैं पैसे नहीं दूंगा ना,
मैं तो ले लूँगा, मैं अम्मी को शिकायत लगाऊंगा। किधर जा रहे हैं?
मैं कहीं भी नहीं, कहीं भी नहीं।
जा रहे हैं आप। आपने टोपी भी पहनी है, ये भी पकड़ लिया है, चाबी भी आपने पकड़ लिया है।
चाबी तो आप मुझे पकड़ा रहे हो, मैं कहीं भी नहीं जा रहा।
नो, आप जा रहे हैं कहीं? जा रहे हैं, चले आ गए।
जा रहा हूँ मैं चॉकलेट खाने।
मैं भी आ रहा हूँ, मैं भी आ रहा हूँ।
नहीं मैं तो नहीं जा रहा, मैं तो नहीं जा रहा।
mustafa गेट खोलो।
झूठे आदमी, तुमने मुझे खाने के लिए बुलाया और खाना कहाँ है? नहीं कोई नहीं है, ख़त्म हो गया।
नहीं है।
किधर जा रही है?
खाना नहीं खत्म हो सकता
जी मैं मैं कहीं भी नहीं।
किधर जा रही है? हाँ जी। अभी तो वासे में कह रहे हैं गेट खोलो, आप कहीं जा रहे हैं पापा के।
वो बस ऐसे ही कर रहे हैं, मैं कहीं भी नहीं जा रहा।
नहीं आगे
मैं तो खाना खाने लगा हूँ।
नहीं, अभी तो मैं जा रहा हूँ ना स्टोर पे।
कहाँ जा रहे हो?
स्टोर पे
नहीं अभी नहीं जाना।
जा नहीं।
इधर तो पानी है। बिस्किट चाहिए?
नहीं ये
व्हाट? यम्स और स्नैकर्स और बस फिफ्टी की परचेजिंग करनी है आपने, इससे ज़्यादा की अलाउड नहीं है आपको।
नहीं। फोर्टी।
हाँ
ठीक है, फिर मैं एक ही है।
हाँ फिफ्टी आपने कहा था ना मुझे। चलें जी, यहाँ से क्या चाहिए आपको निकालने? लॉलीपॉप? लॉली?
नहीं, जस्ट हो जाए।
वो भी ऑरेंज वाली लॉलीपॉप है ये, लॉलीपॉप है ये
नहीं, ये लॉलीपॉप नहीं है, आइसक्रीम।
बेटा, लॉलीपॉप है। This is lollipop. इसको लॉलीपॉप, वो लॉलीपॉप कह रहा हूँ यार, वो क्या कहते हैं, ice lolly, ice lolly, this is ice lolly. Good boy, उठाएं इधर से और मज़र अंकल को कहें कि ये धो के दें जल्दी से। फिर उसको कह रहे हो शेक ले लें।
शेख जी सर।
खजूर डाली है इसमें? कहाँ से डाली है?
ऊपर से
ऊपर से कहाँ से, कहाँ पड़ी थी?
अलमारी में।
किसने निकाली?
जी मैंने।
क्यों?
पहले मैंने सारे दराज चेक किए।
नहीं, वो अलमारी मेरी अलमारी क्यों खोली है? इजाज़त ही नहीं किसी को खोलने की, बच्चों को भी खोलने की इजाज़त नहीं है। आप लोगों को इजाज़त है मेरी अलमारी खोलने की?
नहीं नहीं
हैं?
फिर मैंने कहा
इजाज़त है?
नहीं।
इस अलमारी के सिवा मैं क्या इसके अलावा और और
आपने मेरे इजाज़त के बगैर मेरी अलमारी क्यों खोली है? आज तो दफ़ा तीन सौ दो के तहत दी जाएगी भाई, ताज़ीरात पाकिस्तान मुकम्मल तौर पे दी जाएगी। हाँ जी जी, क्या कहा wasay भाई ने?
एक चिप के बदले मैं तुम्हें दो पैक दूंगा।
दो पर, दो पर्क चॉकलेट एक चिप के बदले हैं?
हाँ जी।
दो पर्क, और आपने भी मंजूर कर लिया है?
लेकिन मैंने
वैसे नहीं आप दे रहे थे उसको?
नहीं। नहीं। लेकिन
यार कितनी गलत बात है, मतलब एक एक चिप के, ये एक चिप के बदले दो पर्क्स लोग हैं, यानी कि ट्वेंटी रुपीज़ की।
इन्होंने पता नहीं मुझे आ, मुझे याद भी नहीं है ये इन्होंने मुझे एक चिप भी दी है।
ओ my goodness, ये क्या कहा है?
मैंने कहा मुझे याद भी नहीं है, मैंने गलत बोल दिया।
हाँ सही बोलो फिर।
वासु भाई ने मुझे एक भी चिप नहीं दिया आज तक।
हो, वो कह रहा है आज तक जिंदगी में एक नहीं दिया।
झूठ बोल रहे। नहीं, एक भी चीज नहीं दी, एक रुपया नहीं दिया।
ये पागल तो नहीं हो गया? इसका दिमाग कब सच है?
बेटा वो सच कह रहा है, आप देते नहीं हो किसी को।
मैं देता हूँ,
हैं?
बोलो
अच्छा दे दो भाई को, शेयर करा दो, कुछ नहीं होता, करा दो बेटे।
मैं नहीं कराना, मुझे नहीं चाहिए।
चलो आप दे दो, आप तो अच्छे हो ना, सर पे थप्पड़ नहीं मारो।
दो।
चलो
मैं दे चुका हूँ, दो दिए।
चलो एक और दे दो, कुछ नहीं। चलो अच्छा बच्चा, एक और दे दो, बाबा की बात मानता है, ये बाबा की बात मानता है ना।
एक और दो।
अभी तो आप मिल्कशेक पी के आए हो।
नहीं ये वाला नहीं, इसके अंदर इतना मसाला।
चलो खुशी से दे दो। नीचे क्यों, अब उठा के खा लो, कुछ नहीं होता। बिस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो, खा लो। तो गाइज़ एक्सप्लेन करने से पहले मैं सबसे पहले आपको इसका यूट्यूब चैनल दिखा देता हूँ। ये आपको मेरी स्क्रीन पे अभी आपको इसका यूट्यूब चैनल नज़र आ रहा है। इस नाम से इसने चैनल बनाया हुआ है और ये इसकी डीपी है। इसकी डीपी मैं आपको और क्लियर करके दिखा देता हूँ। तो ये है जी इसकी पिक्चर, और ये मैंने आपको और क्लियर करके दिखा दी है। ये इसकी पिक्चर है। इसको कोई भी आप में से कोई जानता है तो प्लीज़ मुझे इन्फॉर्म करें, और प्लीज़ यूट्यूब पे कमेंट ना कीजिएगा, मेरे इंस्टाग्राम पे कमेंट कर दीजिएगा। अब जिसके पास नहीं है इंस्टाग्राम वो यूट्यूब पे कमेंट कर सकता है, आप कमेंट कर दें अगर कोई भी आप में से कोई भी इसको जानता है, क्योंकि इसने बच्चों को जो है वो जान से मारने की एक तरह से धमकी दी है, ठीक है। मोस्टली लोगों ने इंस्टाग्राम पे मुझे यही कहा है कि लेसन मिलना चाहिए, इसको अरेस्ट होना चाहिए, और मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि ये अरेस्ट हो। तो अभी आगे आपको मैं बताता हूँ सारी स्टोरी। ये इसका कमेंट भी देख लीजिए आप, ये मैं शेयर कर रहा हूँ आपके साथ, अच्छी तरह कमेंट देख लें इसने क्या बोला है। तो गाइज़ अब मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले जब मैंने ये कमेंट पढ़ा ना तो I was shocked. मैं वो कहता है एक सदमा नहीं होता इंसान को, वो हुआ मुझे एज अ फादर, एक बाप होने की हैसियत से, एक इंसान होने की हैसियत से मुझे शौक लगा। अब ये कोई बच्चा है बड़ा है, मुझे इससे कोई कंसर्न नहीं है, इतना भी बच्चा नहीं है, चैनल चला रहा है यूट्यूब पे, पता होना चाहिए एथिक्स एथिक्स क्या होती हैं। यूट्यूब की एक कम्युनिटी पॉलिसी होती है, उसको उस उसका पता होगा इसको, जो भी है ये, ठीक है। और I was shocked, और मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, मैं मैं अपने सोच भी नहीं सकता दिमाग में कि यार इस तरह का कमेंट, यार इस तरह की धमकी भी कोई दे सकता है, इस तरह की बात भी कोई कर सकता है। तो आप जो कोई भी हो, I will इंशाल्लाह मेक श्योर, मेरा अल्लाह मेरे साथ है, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि मैं तुम्हें अरेस्ट करवाऊँ। सबसे पहली बात। अब मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ, आप सबको, अपने सब्सक्राइबर्स को चीज़ें कुछ बता देता हूँ कि करना क्या होता है इस इस चीज़ के अंदर, मैंने क्या किया, करना क्या होता है। सबसे पहले ये चीज़ आती है एफ आई ए के अंडर, वहाँ पे आपने कंप्लेंट लॉन्च करनी है। आपको ऑफिस जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप अपनी कंप्लेंट ऑनलाइन लॉन्च कर दें, ठीक है। सबसे पहला स्टेप मैंने ये किया कि एफ आई ए को कंप्लेंट कर दी, ठीक है जी। उसके बाद मैंने साइबर क्राइम वालों को भी फ़ोन किया। साइबर साइबर क्राइम वालों ने मुझे ये बोला कि आपने एफ आई ए में कंप्लेंट कर दी है, that's enough, ये उनका काम है। हमारा काम ये है कि हम आ, जो हैकर्स होते हैं उनको पकड़ें, और दो तीन उन्होंने काम बताया कि हम क्या करते हैं। फिर I went to the police station. वहाँ पे जब मैं काउंटर पे गया तो उन्होंने कहा कि जी इस इस चीज़ को हम नहीं देखते, इस चीज़ को एफ आई ए देखती है। उनको मैंने बोला, मैंने कहा मैं ऑलरेडी एफ आई ए में इसकी कंप्लेन करवा चुका हूँ, आप मेरी क्या हेल्प कर सकते हैं। तो काउंटर पे जो मौजूद थे, he was very helpful. उन्होंने कहा आप देखें अंदर एस एच ओ साहब बैठे हुए। तो फिर मैं एस एच ओ साहब को मिला जाके, तो एस एच ओ साहब ने बहुत अच्छे तरीके से ग्रीट किया और मैंने उनको बताया कि सर मैंने इसकी कंप्लेन कर दी है एफ आई ए के अंदर, आप मेरी क्या हेल्प आउट कर सकते हैं। तो उन्होंने बोला कि मैं पर्सनली तौर पे इस केस को देखूंगा, और उन्होंने मुझे यकीन दिलाया कि इंशाअल्लाह ताला बंदा अरेस्ट होगा। तो अब आगे अल्लाह जानता है कि पुलिस किस तरह से काम करती है, एफ आई ए किस तरह से काम करती है। अभी आप बस ये देख लें कि ये एफ आई ए और पुलिस का टेस्ट होगा कि किस तरह से पुलिस या एफ आई ए जो है ये बंदे को फाइंड आउट करती है। मेरी तो ये दुआ है कि वो पकड़ा जाए, मेरे सामने आए और मेरे सामने आके ये बोले। ये जो कीबोर्ड वॉरियर्स होते हैं ना, ये पीठ पीछे बैठ के बहुत बोलते हैं, जब ये सामने आते हैं तो इनके हलक से ना आवाज़ नहीं निकलती। जब ये सामने आते हैं इनके हलक से आवाज़ नहीं निकलती। मैं जानता हूँ ऐसे वॉरियर्स को, मैं ख़ुद जानता हूँ, कीबोर्ड वॉरियर को मैं ख़ुद जानता हूँ। वो मेरे सामने आते हैं, ठीक है, लेकिन मेरे सामने कुछ नहीं बोलते। पीठ पीछे बोल लेंगे लेकिन मेरे सामने नहीं बोल सकते, इतनी ज़रूरत नहीं है उनके अंदर। ऐसे लोगों को कहते हैं कीबोर्ड वॉरियर्स। ये लोग वीक होते हैं, अंदर से बुज़दिल होते हैं, मुंह पे कुछ नहीं कह सकते। सो गाइस, vlog को आज यहीं पे एंड करूँगा। Thank you so much for watching, stay blessed, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।